अगर आप coat और blazer को एक साथ देखेंगे तो आपको दोनों भी एक जैसे ही दिखेंगे, लेकिन फिर भी इनके बीच छोटे-छोटे difference होते हैं जिन्हें जानना आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि आजकल बाजार में blazer की जगह sport coat बिके जा रहे हैं और बहुत सारे लोग इसमें फंस भी गए हैं। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे coat कैसा होता है, blazer कैसा होता है, साथ ही coat और blazer में क्या अंतर होता है। मैं आपको गारंटी के साथ बता सकता हूं कि ये एपिसोड आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होने वाला है, इसीलिए वीडियो को अभी लाइक कर दो, साथ ही सब्सक्राइब का लाल बटन दबाकर पास वाली घंटी दबाकर ऑल पर क्लिक कर दो। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। coat formal और casual दोनों प्रकार में आते हैं। इसके कई सारे टाइप्स हैं, जैसे कि sport coat, suit coat, trench coat, double face over coat और पैडेड क्विल्टेड coat. इसमें से sport coat और सूट coat ज्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। sport coat में बहुत सारे कलर्स और पैटर्न्स होते हैं। नाइनटीन सेंचुरी में लोग इसे आउटडोर इवेंट्स के लिए पहना करते थे। बात करें सूट coat की तो sport coat और सूट coat में ज्यादा अंतर नहीं होता। coat के साथ उसी कपड़े की मैचिंग पैंट पहनने को सूट कहा जाता है। blazer भी formal और casual दोनों में पाए जाते हैं। ये जैकेट की तरह दिखते हैं लेकिन जैकेट नहीं होते। ज्यादातर blazer प्लेन सॉलिड कलर में आते हैं जिसमें अलग-अलग पैटर्न नहीं मिलते। blazer की सबसे खास बात यह होती है कि blazer को मेटल के बटन होते हैं जो बाकी किसी में नहीं होते। blazer की दूसरी बात जो blazer को खास बनाती है वो है इसके शोल्डर्स। blazer के शोल्डर में पैड लगाया जाता है जो हमारे बॉडी को नेचुरल शेप देता है। इसीलिए blazer को डिफेंस यूनिफॉर्म, रिस्पेक्टेड अथॉरिटीज और स्कूल यूनिफॉर्म के लिए पहना जाता है। blazer के भी दो प्रकार पड़ते हैं। पहला है single breast with two buttons और दूसरा है double breast with six buttons. कई सारे देशों में जैसे कि Britain, Ireland, Australia, UK, New Zealand के स्कूल स्टूडेंट को यूनिफॉर्म के रूप में single breast with two buttons blazer दिया जाता है। अब जानते हैं coat और blazer के ऐसे की फैक्टर्स जो इन दोनों को अलग बनाते हैं। उससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार। blazer अक्सर प्लेन और डीप शेड में बनाए जाते हैं, वही coat किसी भी कपड़े से बनाए जाते हैं जैसे कि कॉटन, लिनन, लेदर आदि। coat अक्सर सूट का एक भाग होता है, इसे उसी कपड़े के मैचिंग पैंट के साथ पहना जाता है। वही blazer अकेला आता है, इसे हम किसी भी पैंट पर पहन सकते हैं। blazer को मेटल के बटन होते हैं, खासकर रॉयल ब्लू और गोल्डन कलर के। वही coat को बटन नहीं होते और अगर होते भी है तो मेटल के नहीं होते। blazer के शोल्डर में पैड लगाया जाता है जिससे ये बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव दिखते हैं। वहीं स्पोर्ट coat के शोल्डर में पैड नहीं लगाया जाता। तो अब आप अच्छी तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कोई blazer के नाम पर स्पोर्ट सूट तो नहीं बेच रहा। उम्मीद है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक्स और कमेंट्स मिले, यही आपसे विनती है। धन्यवाद।